हलो फ्रेंट्स गाड़ियों में चाहें पेट्रोल की हो डीजल की हो या सी एंजी की या फिर हाइब्रिड लेकिन एक नाम जो तीजी से उपर आ रहा है वो है बिजली वाली गाड़ियों का यानि एवी एलेक्ट्रिक वेहिकल इलेक्ट्रिक वेहिकल के सामने अगर बात करें तो एक बड़ी समस्या आज के वक्त में है वो है इसके रेंज की इसके अलावाद चार्जिंग में लगने वाले टाइम की तो इसी को आज हम देखेंगे समझेंगे एक लॉंग ड्राइब पर हम चल रहे हैं और रियल गाड़ जो कुछ भी आएगा वो आप तक हम पहुँचाएंगे दिखाएंगे और इसके लिए जो माध्यम गाड़ी बन रही है वो है एमजी की जेड एस इलेक्टिक वेहिकल अब इसके रेंज की बात करें तो कंपनी कह रहे है कि 461 चार्सो 161 किलोमिटर एक चार्ज में जा सकती ह है इसके साथ ही साथ एक घंटे में 0 से 80% तक चार्ज हो सकती है अगर DC चार्जर का आप इस्तेमाल करें तो देखते हैं इन दावों में क्या सचाई है और क्या कुछ है इसमें खास आई तो दोस्तों जरनी की शुरुवात हो गई है स्क्रीन पर देख रहे है 89% बैटरी चार्ज है और जो रेंज दिखा रहा है वह 315 किलोमेटर का तीन मोड है इसको चलाने के इको नॉर्मल और स्पोर्ट्स इको पे आपको अच्छा जो है वो रेंज मिलता है तो हमने इको पे रखा हुआ है और ट्रिप जीरो कर दिया है तो यहां से अब काउंट हो रहा है कि कितने किलोमेटर तक फाइनली यह जा रही है बाकि हम बाद में कैल्कुलेट करके आपक कुछ और है तो यहां इसमें संद्रूफ आपको मिल रहा है और साथी साथ पानॉर्मिक है यह शुरू से लेकर आखिर तक आपको संद्रूफ का मज़ा मिलेगा दो लेयर हैं कर्टेन फस्स लेयर जिसमें सिर्फ मुझा लाएगा और बाकी सेकेंड लेयर जो जहां पर ग्ल दोस्तों चलते हुए हमें भी थोड़ा टाइम हो गया है और यहां भी चार्ज करने के ज़रत पड़ गई है तो हम यहां पर थोड़ी दिर के लिए रुखेंगे लेकिन जाने से पहले अंदर मैं आपको बता दू कि बैटरी की क्या सिचुएशन हो गई है आई ज़रा तो देखिए अभी 36% बैटरी बची हुई है और धरकन मेरी थोड़ी भढ़नी शुरू हो गई है क्योंकि अभी और आगे तक जाना है शुरुवाती दोर में आपको याद दिला दे कि 89% बैटरी थी रेंज दिखा रहा है 315 अभी 36 बचा हुआ है कैल्कुलेट करें तो टो यह चली है रेंज जो है वो 134 किलोमेटर पूरे कल्कुलेशन के बाद जो मैं आपको बता रहा हूँ यानि कई न कई यह जो रेंज होना चाहिए था उसमें ड्रॉप हुआ है तो फाइनली क्या होता है जब हम डेस्नेशन पर पहुंचेंगे तो बताएंगे कि रेंज जो इसने क्लेम किया था वो कहां तक इसने अचीव किया है फिलाल लेकिन इनन यहां चार्ज यहां आता हूं कि अब सफर को आगे बढ़ाते हैं मैंने तो खुद को चार्ज कर लिया अभी गाड़ी चार्ज नहीं हुई है कोई चार्जिंग पॉइंट देखके वहां भी से चार्ज करना ज़रूरी है क्योंकि जैसा मैंने कहा है तो डर लगना मुझे शुरू हो गया है आई दोस्तो इस ट्रिप में हमने फुल थ्रिल का भी मज़ा लिया कैसे देखिए सामने हैं आपके 7% बैटरी बची हुई है रेंज दिखा रहा है 29 किलोमेटर यानि 29 किलोमेटर और जा सकता है हमें जाना है 14 किलोमेटर हमारा जो डेस्टिनेशन है 14 किलोमेटर पर है सेफ हमने एसी बंद कर गिया है इसलिए क्योंकि जो ये रेंज दिखा रहा है उससे थोड़ा कम ही परफॉर्मेंस है इसका तो हमका हमारी स्थी आप समझ सकते हैं देखते हम वह पहुशते हैं क्योंकि चार्जिंग स्लॉट हमने तय किया है कि जो हमारे डेस्टिनेशन पर होट तो दोस्तों जैसा कि हमने सोचा था कि अपने फाइनल डेस्टिनेशन पर जहां चार्जिंग का स्लॉट है वहीं परसीदे जाकर चार्ज करेंगे तो हम यहां पहुँच गया है सामने चार्जिंग जोन है और अब आपको ज़रा अंदर की हालत दिखाते हैं कि अंदर कितन परसंट बैटरी बची है कितनी दूर चली वह कल्कुलोशन भी देखिए तो देखिए फिलाल दो परसंट बैटरी बची हुई है छे किलोमेटर और चल सकती है रेंज यह दिखा रहा है और हम चल चुके हैं 221.6 किलोमेटर और जैसा कि शुरू में जब हम चले थे तो जैस कर रही है रेंज के अकॉर्डिंग उसमें तकरीवन 95 किलोमेटर हमें कम मिला है तो यह एक तय हो रहा है कि जो रेंज इसमें दिखा रहा है वो उससे आपको कम मिलेगा हमने जब की इको में ही गाड़ी चलाई है बीच में हमने एसी बंद भी कर दी लेकिन फिर भी जो एक् उसमें 95 किलोमेटर कम रेंज हमें मिला है तो दोस्तों यह है चार्जिंग स्टेशन यहां पर गाड़ी चार्ज के लिए लग गई है यह भी शुरुवाती दोर है इस तरह के चार्जिंग स्टेशन आपको शहरों में अलग अलग जगोप और हाइवे पेर जो है बड़ी सं अलग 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 अप होता है चाहें आपके पास एंडराड हो या फिर एपल आई उसका आप डाउनलोड करेंगे अपने फोन में आप उसके बाद उसके वालेट में कुछ पैसे डालेंगे फिर आपकी गाड़ी की कितनी रिक्वार्मेंट है यानि किलोवाट के हिसाब से या यूनिट के हिसाब से वह आप उसमें चूज करेंगे और आपकी गाड़ी चार्ज होनी शुरू हो जाएगी अभी इसका पूरा प्रॉसेस है ना वो थोड़ा सा समझने कॉप्लिकेट है हमें भी बड़ा प्रॉब्लम होई कि कभी केबल निकालो फिर डालो फिर झालो हो जाएंगे शुरुवारती दोर है तो थोड़ी सी मुश्किल आ रही है तो इस तरह से आप अपनी गारी को चार्ज कर सकते हैं साथी साथ में 350 में जीरो से 80 पर संट तक चार्ज किया जा सकता है वैसा जो मैं क parchment देख rabbit iate टाइम और लएगा आधे गंटा और लएगा और एसी चार्जिंग की बता हूं तो वह नौ से दस घंटे तक लेती है ऐसी चार्जिंग आज चाहें आप यहां पर करें या फिर कहीं अपने घर पे नॉर्मल पावर फ्लक्स दोस्तों एलेक्ट्रिक वेहिकल में रेंज कर रहे हैं जैसे कि एलेक्ट्रिक वेहिकल में आजकल एक फंक्शन होता है रीजिन का रीजेनरेटिंग ब्रेकिंग सिस्टम यानि इसमें क्या करता है कि जब आप गाड़ी आपकी जो है कहीं भीड़ बाली जगों पे रहती है यहां आपको ब्रेक लगाना पड़ रहा है थोड़ी उबर खाबर रास्ते हैं तो वहां पर यह फंक्शन काम करता है अच्छे से काम करता है और आपकी गाड़ी जो है वो चार्ज भी होती रहती है पहाड़ों पर अगर आप गए और जब उतर रहे होते हैं वहां पर आपने रीजेन ओन कर दिया तो वह बहुत तेज से चार्ज होती है गाड़ी अब इसका इस्तमाल आपको करना है अगर हाइवेप आप जा रहे हैं अच्छा देखे इसमें तीन इसके लेवल होते हैं रीजन के हो वन टू थ्री वन में आपको तब चलना है जब हाइवेपे हैं टू जब मिक्स है जब फूबर खाबर थोड बर आपके रेंज को जो है वह मारता है ऐस्य करता है दूसरी बात यह है कि आपको मोड यह वो ihan पर रखना यहां पर नॉर्मल, इको और स्पोर्ट्स पर सबसे कम रेंज निलता है और जो है नॉर्मल पर उसे कम और इको पर सबसे बहतर थे इको पर तो हमने रखा हुआ था इसके अलबा अगर गूज कंट्रोल का आप इस्तमाल कर सकते हैं तो वह ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए इन बातों का ध्यान रखते हुए एक बार थिर से हम कोशिश कर रहे हैं कि रेंज मापा जाये देखा जाये कितना मिलता है सेम वही इस्तिती है 89% बैटरी बची और रेंज इस बार दिखा रहा है 302 देखते हैं फाइनली क्या रेंज इस बार देती है यह तो यह मोड मैंने प्रिकर दिया एक को और फिर एक कोशिश और चलो उनसे उमीदों के उम्र आकाश की उचाई और सपनों की गहराई मांगला है तो इस एवी एलेक्रिक वेहिकल का रहीं तो हम आपको बताई रहें एक्जक्ली रियल ग्राउंड पर कितना निकत्रा है लेकिन चलते चलते हैं ताकि इस वेहिकल को बहतर तरीके से समझने में आपको आसानी मिलें लेकिए अगर किसी गाड़ी को अच्छे मार्क आप देते हैं तो अच्छे मार्क तब देंगे मेरे हिसाब से जब उसका सेफ्टी फीचर भी काफी अच्छा और अडवांस हो देखे एर बैक तो इस फीचर से जो काम करते हैं तो देखे यहां पर अगर बात करें तो यहां पर ब्लाइंड स्वाट डिटेक्शन का ओप्शन इसमें दिया हुए है इसके जरीए ब्लिंक करके यह आपको बहुन करेगा अगर कोई भी वेहिकल आपके पीछे आपके जो है अजद में यानि आप कोई अगर आपने कोई गाड़ी क्रॉस करती है तो वह अलर्ट देता है यह एक अच्छी बात है साथी साथ अडास लेवल टू इसमें आ चुका है अडास यह ड्राइवर को असिस्ट करने वाला फीचर है काफी अडवांस और इसमें दो लेवल के आ रहे हैं जिसमें आपने कंट्रोल में ले सकती है तो यह एक अच्छी बात है फीचर को लेका अगर देखा जाते हैं जो चीजे दिख रही है वो मैं आपको बताता हूं एक देखिए यह स्क्रीन आपको टूंटी पॉंट्वाइंट्वाइंट्वाइंट्स सेंटीमीटर का एच डी टॉच स्क्रीन है जिसमें गाड़ी से रिलेटेड तमाम तरह के इंफोर्मेशन और या कहलें इंफोर्मेशन के साथ साथ एंटर्टेन्मेंट सब कुछ इसमें आपको दीखेगा कंट्रोल कर सकते हैं तर्च अच्छा है इसका 35 प्लस हिंग्लिश हिंदी और इंग्लिश के वाइस कमांड यह लेता है अगर आप बोलेंगे हैलो अम जी इस तरह से यह रिस्पॉंड करता है आप आप चाहें जो भी कमांड दे इसके अलाबा 100 प्लस वाइस कमांड इसमें दूसरे तरह के हैं बाकि स्टेरिंग के बारे मैं आपको यहां पर जो कुछ भी दिख रहा है तो देखें यहां पर आप फोन इससे कनेक कर सकते हैं वाइस कमांड के लिए एक बटन यहां पर दिया हुआ है रेडियो चला सकते हैं फो यहां पर यह फीचर यहां पर तमाम दिया हुआ है साथी साथ अगर यहां पर इसके क्रूस कंट्रोल की करें क्रूस कंट्रोल आप जानती है कि आप अगर हाईवे पर जा रहे हैं और एक से अलावज सी टाइप भी है इसके साथ ही साथ एक अच्छी बात ये भी है कि इस जगह पर आप वायरलेस चार्जर की भी दवस्ता है मोड इसमें दिये हुए है जिसमें आपके बताए कि तीन अलग अलग मोड है इसके नॉर्मल इको और स्पोर्ट्स इसके अलब रिजनरेटी ब्रेकिंग सिस्टम यहां से कंट्रोल होता है बैटरी क्या लेबल देखना चाहेंगे अगर आप इसके अन हो जाएगा तो उससे भी आप एक्चुल अपनी कार के स्थी को समझ पाएंगे यह आपका पार्किंग के वक्त हैंडब्रेक का इस्तमाल यहां से आप कर सकते हो उपर खीच कर और जब उसको रिलीस करना है तो नीचे दबा दीजिए आम्रेस के लिए जगह है साथी इतना खासा अच्छा खासा जगह भी है साथ में यहां पर दो कप रखने के लिए जगह है और अब बात गाड़ी के पावर की वह बहुत इंपोर्टेंट है तो पावर है इसका 176 PS 176 PS काफी अच्छा है टॉर्क जब आप चड़ाई पर जाते हैं वहां गाड़ी का पफोर में आज आ रही है तिक अप ले रही है वह काफी इंप्रेसिव स्पीड जो है 0-100 पकड़ने में 8.5 सेकंड कंपनी बता रहे हैं पीछे के सीट कंफर्टेबल है यानि यह भी जानना जरूरी हो तो पीछे की सीट पर मैं हूँ और आप देख सकते हैं कि हैड रूम प्रॉप साथ साथ अगर फोन चार्ज करना है तो एक स्लॉट यहां पर चार्जिंग के लिए दिया हुआ है सी टाइप का भी यहां पर यह अरेंग्मेंट है लो जी दोस्तों तो हम फाइनली पहुच गए अपने डेस्टिनेशन पर यानि जहां से हम चले थे तो एक तरफ से जब हम जहां गये थे वही सेम डिस्टेंस हम वहां से वापस आए हैं जाने में जैसा आपने देखा कि बैटरी जो है हमारे पास सिर्फ दो परसेंट बची हुई थी और अगर रेंज की बात करें तो 95 किलोमेटर रेंज में गिरावट आए थी जो उस समय गाड़ी ने दिखाया था अब ज़रा देखिए हाकिकत क्या है हमने तरीके से चलाया हुआ है जो जो नौम समय फॉलो करने थे और 90 परसेंट जो है बैटरी बची हुई है औ देखिए हमने बस घ्रादन कुछ नहीं किया 30 का इस्तमाल किया और जो रीजन ह है वह हमने वहbuild ओन में रखा जो पिछली बार नाघिमे दाला हुआ था और अगर ऐसी की बात करें तो हमने इस बार कहीं बंद नहीं किया वहां पर तो इस विर्सपर्स करना पड़ा है इस ड तो और भी ज्यादा माइलेज मिलता वो तब होता है जब आ पहाड़ी अरया पे हो या फिर भाड़ी जगोह पे हो तो यह है हकीकत इस वेहिकल के बारे में सारी जानकारी हमने आप तक पहुंचा दी रेल ग्राउंड पर हमने क्या महसूस किया वो भी आपने जाना अफैसला आपके हाथ में बागी इसको लेकर इलेक्ट्रिक वेहिकल को लेकर स्पेशली जो थोड़ी बहुत दिक्कते आ रही है वो वक्त के साथ ही दूर होंगी क्योंकि अभी अपने यह इनिश्यल फेज में है तो आज के लिए इतना ही जल्दी फिर मुलाकात होगी नमस्कार झाल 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 झाल